एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोगों को पता है कि हम लोग JKSSB Panchayat account assistant के लिए तैयारी कर रहे हैं तकरीबन ढाई महीने से। तो आज आपको एक चीज़ मैंने बतानी है यहाँ पे, हम लोग देते हैं MOCK TEST। बहुत सारे लोगों को इस चीज़ के बारे में पता है, बहुत सारे लोगों को इस चीज़ के बारे में नहीं पता है। तो मैं आपको बता दूं, हम लोगों ने 5 और 6 सितंबर को MOCK TEST देना है JKSSB Panchayat Accounts Assistant का, जिसमें हम देखेंगे कहाँ पे हम लोग स्टैंड कर रहे हैं और कहाँ पे हमारी तैयारी इस समय है। आप लोगों को आपका स्टेट रैंक दिखेगा। तकरीबन 1300 से 1400 के करीब लोग हमारे साथ ये टेस्ट देते हैं और जो भी लोग ये टेस्ट देते हैं तो वो लोग सीरियस एस्पिरेंट्स हैं जिन लोगों को जॉब चाहिए, और वो लोग अपने आप ही एक लीड ले चुके हैं आप लोगों से जिन लोगों ने टेस्ट नहीं दिए, क्योंकि वो अपने आप को एनालाइज कर रहे हैं कि किन सेक्शन में उन्हें ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है और किन सेक्शंस में उन लोगों से ज़्यादा बाकी लोग लेके आ रहे हैं और वहाँ पे वो किस तरह से इम्प्रूव करें। तो आप लोगों से मैं यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप लोग जहाँ मर्जी से पढ़ते हैं, कोई भी आपका सोर्स है, आपने कहीं से भी पेड कोचिंग ली है, आप लोगों ने कहीं से भी पढ़ा हो, तो आपको ये टेस्ट ज़रूर देने हैं। क्यों? क्योंकि इसमें आप लोगों को पता चलेगा कि आप अपनी स्टेट में कहाँ पे स्टैंड करते हैं। ये पहली बार जे एंड के में इस तरह से इनिशिएटिव लिया गया है ताकि आप लोगों को ये पता चल सके कि कौन बच्चा कहाँ पे आपसे ज़्यादा अच्छा कर रहा है और कितने बच्चे ऐसे हैं जो आपसे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। ये जो गैप है आपके और टॉपर के बीच में कितने मार्क्स का है, किस तरह से इसे कवर किया जा सकता है और किस तरह से आप अपनी तैयारी को इससे इम्प्रूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ें सीखनी है, आपको एनालाइज करनी है अपनी परफॉर्मेंस को और उस हिसाब से अपनी स्पीड से काम करना है। टेस्ट अब हम लोग देते किस तरह से हैं और दे किस तरह से सकते हैं आप लोग, तो मैं आपको इसके बारे में भी थोड़ा बता दूंगा। आमतौर पे जब पहले ये टेस्ट सीरीज़ होती थी, बच्चे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में जाते थे जे एंड के में, आप लोग अपने आप को रजिस्टर करते थे, 4000 से 5000 टेस्ट सीरीज़ की फ़ीस होती थी और उसके बाद सिर्फ 50 से 100 बच्चों के बीच में मैक्सिमम आपको एनालिसिस देखने को मिलता था, आप लोग कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। लेकिन इस बार क्या होगा, इस बार आपको एक्चुअल एग्ज़ाम से पहले 10 बार एग्ज़ाम देने को मिल रहे हैं और आप देख सकते हैं कि आप पिछले टेस्ट से कितना इम्प्रूव करते आ रहे हैं। किस तरह से ये चीज़ें होती हैं मैं आपको थोड़ा सा इसमें भी आइडिया दे दूं।
इस तरह से आपका एक MOCK TEST होता है। आपको पूरा एग्ज़ाम की तरह क्वेश्चंस दिखेंगे, हर एक सेक्शन के उतने क्वेश्चन दिखेंगे। मैथ हो, स्टैटिस्टिक्स हो, इकोनॉमिक्स हो, कंप्यूटर, अकाउंटेंसी, साइंस, जीके, इस सब के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा आपका टोटल कितना आपका स्कोर आ रहा है। नेगेटिव मार्किंग आपको देखने को मिलेगी। ये आप जो देख रहे हैं ये रैंक है आपका, आपकी स्टेट में कितना आ रहा है इस समय, और ये आएगा टॉपर का स्कोर कि टॉपर आपसे कितने ज़्यादा लेके आ रहा है। और यहाँ पे आपको टोटल नंबर ऑफ एस्पिरेंट भी दिख जाएंगे, कितने लोगों ने टेस्ट दिया है। आज की डेट में ये तेरह सौ से ज़्यादा लोग इस टेस्ट को दे चुके हैं। ये MOCK TEST फर्स्ट है, हम MOCK TEST फोर्थ देंगे। किस तरह से आप लोग दे सकते हैं मैं आपको उसके बारे में भी बता आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाना है, वहाँ पे आपको सर्च करना है ऑलिव बोर्ड। इस तरह से आपके सामने एक ऐप आ जाएगी जिसको आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आप अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये ऐप ओपन हो जाएगी। आप देख सकते हैं एक मिलियन लोग हैं ऑल ओवर इंडिया जो इस ऐप से पढ़ते हैं, क्योंकि पहली बार ये जे एंड के के लिए एग्ज़ाम बना रही है। इससे पहले इन्होंने जे ऑल ओवर इंडिया हर एक स्टेट के लिए एग्ज़ाम बनाए हैं और ये इस फील्ड में बेस्ट है। एक एक्सपर्ट की टीम है जो आपके लिए चीज़ें प्रिपेयर कर रही हैं और आपको सबसे कम से कम रेट में चीज़ें मिल रही हैं। तो चलिए अब मैं बताता हूँ, जब आप इस ऐप को डाउनलोड कर लेंगे तब आपको क्या करना है, इसे ओपन आप लोगों को इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद इसमें साइन अप कर लेना है अपनी ईमेल आईडी के साथ। आप याद रखें, जिस ईमेल आईडी से आप लॉगिन करेंगे उसी ईमेल आईडी पे आपके टेस्ट जो हैं वो अनलॉक होंगे और आप उसे दे सकते हैं। कई बार बच्चों को इशू आता है कि पेमेंट के बाद वो इमीडिएटली आपके अनलॉक नहीं होते, तो आप एक बार लॉग आउट करके उसे वापस से लॉगिन कर लें सेम आईडी को और आपके ये टेस्ट वापस से आपके उसमें आ जाएंगे। जैसे ही आप इसे डाउनलोड करेंगे इस तरह से एक इंटरफेस खुलेगा। आपको MOCK TEST पे क्लिक करना है और MOCK TEST पे क्लिक करने के बाद इस तरह से आपके सामने आप देख सकते हैं सारे MOCK TEST खुल जाएंगे। थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे देख दिख जाएंगे जेके पंचायत और जेके बैंक के टेस्ट। इसी के साथ आपके क्लास फोर रिक्रूटमेंट के भी टेस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। आपको जेके बैंक पे क्लिक करना, जेके पंचायत पे क्लिक करना है। आपको इस तरह से जेके पंचायत Accounts Assistant के दस MOCK TEST मिल जाएंगे सामने ही, और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लेसन्स भी मिल जाएंगे। लेसन्स क्या है तो लेसन्स के बारे में भी मैं आपको बता दूं। ये आप जो देख रहे हैं यहाँ पे आपको हर एक टॉपिक का आप देख सकते हैं जिस तरह से जो आपका सिलेबस में है चीज़ें, introduction, bringing computer to computer life, input output devices, उसी के साथ बात करें तो जनरल नॉलेज में जो आपको चीज़ें हैं, कॉन्स्टिट्यूशन, आपका कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट हो गया, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स, सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे। आपको सबकी पेमेंट सिर्फ एक बार करनी है, ऐसा नहीं है आपको ये सारे कंपोनेंट के लिए अलग-अलग पे करना है। आपको ये सब 390 के करीब करीब मिल जाएंगे ये सारे के सारे नोट्स, और ये पूरे आपके जितना भी एग्ज़ाम का सिलेबस है सारा कवर होगा। ऐसा नहीं है आपको अकाउंटेंसी का सौ डेढ़ सौ रुपये का अलग खरीदना है, पॉलिटी का सौ रुपये का अलग, ऐसा नहीं है। इसमें आपको 390 रुपये में सारे के सारे कंपोनेंट्स मिल जाएंगे। किस तरह से ये कंपोनेंट्स लेने हैं और किस तरह से आप MOCK TEST दे सकते हैं, मैं आपको वो भी एक बार दिखा देता हूँ। जैसे ही आप खोलेंगे इन्हीं नोट्स के नीचे आपको दिखेंगे टेस्ट। हमने देना है इस बार जेके पंचायत का MOCK TEST नंबर 4। इससे पहले वाले 3 टेस्ट हम दे चुके हैं, आपको इसका एनालिसिस वीडियो भी मिल जाएगा। और जब आप लोग ये टेस्ट लेंगे तो आपको ये सारे के सारे टेस्ट पहले की तरह ही दिखेंगे। आप इन टेस्ट को भी अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं। उसके बाद एनालिसिस वीडियो देखें जिसमें मैंने आपको बताया है कि कट ऑफ कितना जाता अगर आपका एक्चुअल एग्जाम ये होता तो। और आप देख सकते हैं कि इसमें आप हर एक टेस्ट के साथ आपको कोशिश करनी है कि आप चीज़ों को सीखें, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग है, आपको नेगेटिव मार्किंग को किस तरह से कंट्रोल करें वो सब सीखना है। इस बार हम देंगे जेके Panchayat Accounts Assistant का MOCK TEST नंबर 4। जब हम ये टेस्ट दे देंगे आपको यहीं पे सेक्शनल टेस्ट भी दिख जाएंगे। अगर आपको सेक्शनल टेस्ट लेने हैं तो सेक्शनल के साथ ही किस तरह से लेने हैं आपको इन पे क्लिक करना है। जो ये आपको एक लॉक बना हुआ दिख रहा है यहाँ पे, तो आप जब किसी पे भी क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको आ जाएगा please purchase this item to unlock, yes sure पे आपको जाना है। तो आपके सामने इस तरह से चीज़ें खुल जाएंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी जेके पंचायत के नोट्स 497 के हैं, लेकिन आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा जब आप यहाँ पे कूपन कोड डाल देंगे। कूपन कोड किस तरह से डालना है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। आपको इस तरह से लिखना है चीज़ों को, बिना स्पेस के आपको लिखना है Triple S, यानी कि आपको बेसिकली किसी भी फॉर्म में लिख सकते हैं, लेकिन ट्रिपल और एस के बीच में स्पेस को नहीं डालना है और आपको रिडीम कर देना है। आप देख सकते हैं आपको ये नोट्स और सस्ते रेट में मिल जाएंगे और आप लोग इसे बाय नाउ कर सकते हैं। सेम आपके MOCK TEST के साथ भी है, आपको वहाँ पे भी डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये चीज़ें आप लोग जिन्होंने नहीं ली हुई, मैक्सिमम लोगों ने जो सीरियस तैयारी कर रहे हैं उनके पास है और वो टेस्ट दे रहे हैं। जिन लोगों ने नहीं लिया हुआ आपको ये टेस्ट देना ज़रूरी है आपके लिए, ताकि आप खुद को एनालाइज कर सकें कि आप स्टेट में कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। इस तरह का एटमॉस्फेयर बनाना हमारी कोशिश थी कि आप लोग अपने घर पे बैठ के ही अपने आप को एनालाइज कर सकते हैं कि आप अपनी स्टेट में कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं आज की डेट में एग्ज़ाम से पहले, और कहाँ पे आपको अपनी तैयारी को और ज़्यादा इम्प्रूव करने की कोशिश है। तो ये जो आपका टेस्ट होगा ये होगा आपका 5 से 6 तारीख को।
दो दिन का टाइम है, आप कभी भी दे सकते हैं, जब भी आपको लगता है कि ये टाइम आपको कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, आप टेस्ट स्टार्ट करें, टेस्ट को दें। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको हर एक क्वेश्चन को देखना है ध्यान से कि क्या क्वेश्चन में चीज़ ऐसी थी जो आपको नहीं आती थी, कौन सी ऐसी चीज़ थी जो आपने नहीं पढ़ी हुई और आपको उसको पढ़ना है वापस से। फिर वो आप इनके नोट से पढ़ें या जहाँ मर्ज़ी से आप उसको पढ़ सकते हैं। पढ़ाई के लिए आपको कोई रोक नहीं है, आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं। और आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि आपकी नेगेटिव मार्किंग कितनी हुई है जिसको आपको कंट्रोल करना है। बहुत सारे बच्चों ने जो पहला MOCK TEST दिया था उसमें बहुत नेगेटिव मार्किंग हुई थी, लेकिन आहिस्ता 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 उनके मार्क्स भी इम्प्रूव हुए हैं और उनकी नेगेटिव मार्किंग भी कम हुई है। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी सीखनी है जो आप घर बैठे बैठे भी सीख सकते हैं सिर्फ 300 से 400 रुपये में। पर टेस्ट की अगर मैं बात करूँ तो ये आपके 30 रुपये या 40 रुपये के करीब होगा, जिसकी आजकल आपको एक आइसक्रीम मिलती है और आप उतने रुपए में घर पे बैठ के अपने आप को एक तीस हज़ार की से फोर्टी थाउजेंड तक की जॉब के लिए ले सकते हैं और अपने आप की तैयारी को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये टेस्ट आपका 5 से 6 तारीख को होगा। तो जिन लोगों को डाउट था किस तरह से वो टेस्ट दे सकते हैं, मैंने यहाँ पे आपको हर एक चीज़ को डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। अब आप लोग चाहें तो ये कर सकते हैं, नहीं चाहते वो भी आपकी मर्ज़ी है। लेकिन जो लोग 1500 के करीब करीब हमारे साथ टेस्ट दे रहे हैं, आप टेस्ट देते रहें। आपको मैं गारंटी देता हूं कि अगर आप चीज़ों को जिस सिस्टमेटिक तरीके में हमने बताया है उस तरीके से करते रहे तो आप जे एंड के में बच्चों से लीड ले लेंगे। आपको चार सिंपल चीज़ों के बारे में मैंने कहा था, वो चार चीज़ें वापस रिपीट कर देता हूँ। आइडियल स्ट्रेटजी के बारे में कहा था आपको। पहला, आपको आइडिया होना चाहिए एग्जाम में आता क्या क्या है, सिलेबस क्या है, आपने उसके बारे में पढ़ा है। दूसरा, सोर्सेज आप किस तरह से लेते हैं, कहाँ से चीज़ें पढ़ते हैं, कितने रेलिवेंट वो चीज़ें आपके एग्ज़ाम के लिए हैं, कितना स्मार्ट वर्क आप करते हैं। आपको जिस तरह से मैंने बोल दिया कि आपको इन सारे नोट्स में सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो आपको बड़ी बड़ी बुक्स पढ़ने की एन सी ई आर टी हो गई, लक्ष्मीकांत हो गई, नहीं ज़रूरत, आपको ये सारे नोट्स में सारी चीज़ें सस्ते रेट पे ही मिल जाएंगी। इसके साथ तीसरी चीज़ आपको मैंने कहा था एनालिसिस ज़रूरी है कि आप अपनी स्टेट में कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं आज की डेट में, और जो आपका कंपटीशन है वो आपसे कितना आगे है। और last but not the least, hard work, अपने एंड से हार्ड वर्क करते रहें ताकि जब भी आपका एग्ज़ाम हो तो आप लोग ना ही नर्वस हों और ना ही आप लोगों को कोई चीज़ ऐसी लगे जो आप पहली बार कर रहे हैं। इसीलिए हम ये चीज़ें 10 बार एग्ज़ाम से पहले दे के जाएंगे और एग्ज़ाम में अच्छा करके आएंगे। तो I hope आपको लोगों को ये लेक्चर समझ आया होगा कि क्या चीज़ मैं आपको समझाने की ज़रूरत कोशिश कर रहा हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। और 5 और 6 तारीख को अपनी तैयारी को एनालाइज ज़रूर करें। Okay guys, bye bye, take care, have a good.